हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आप सभी की पढ़ाई भी अच्छे से चल रही होगी। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे class twelfth biology NCERT. देखिए चैप्टर टेन हमारा चल रहा है, जिसमें आज की इस वीडियो में हम देखेंगे जीन थैरेपी यानी कि जीन उपचार क्या होता है। साथ ही साथ देखेंगे जीन उपचार की क्या-क्या विधियां हैं, मतलब जीन उपचार की जो विधियां हैं उनको देखेंगे। इसके अलावा परजीनी जीवाणु क्या होते हैं, क्राई प्रोटीन क्या होते हैं। तो कुल मिलाकर के यहाँ पे हम आज की इस वीडियो में तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समझेंगे। तो चलिए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले क्वेश्चन जो है वो है जीन थैरेपी, यानी इसको हम कहते हैं जीन उपचार। तो जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि जीन उपचार मतलब किसी भी कारणवश जीनों के क्रम में बदलाव के कारण या किसी भी ऐसे जीनों में परिवर्तन के कारण यदि कोई रोग उत्पन्न होते हैं तो उनकी जगह कोई नए प्रकार के या विशिष्ट प्रकार के जीनों का समावेश करा करके, एक अच्छे प्रकार के जीन का समावेश करा करके उसका उपचार करना ही क्या है, जीन उपचार कहलाता है, यानी जीन थैरेपी कहलाता है। अब आप इसको यहाँ पे समझ सकते हैं कि देखिए बहुत से ऐसे भी रोग होते हैं, बहुत से ऐसे भी रोग होते हैं जो कि विशिष्ट जीन क्रम में परिवर्तन के कारण उत्पन्न होते हैं। तो जैसा कि हमने आपको पहले ही कहा कि ऐसे कई सारे रोग हैं जो कि जीनों के क्रम में परिवर्तन हो जाने के कारण वो रोग उत्पन्न होते हैं। देखिए इन विशिष्ट प्रकार के जीनों का, या हम ये कह सकते हैं कि इसके पहले आपने जो डीएनए पुनर्योजन तकनीक पढ़ी है उसमें भी आपने क्या देखा है कि एक नए प्रकार के डीएनए का निर्माण होता है या एक प्रकार नए प्रकार के जीन का निर्माण होता है। तो देखिए जो पुनर्योजन डीएनए तकनीक होती है इसके द्वारा आज ऐसे कई सारे दोषी जीन उनका प्रतिस्थापन करके एक सामान्य एवं स्वस्थ जीन के द्वारा किया जा सकता है और इसे ही क्या कहते हैं, जीन उपचार या जीन थैरेपी कहते हैं। मतलब किसी भी कारणवश जीवों में जीनों के क्रम में परिवर्तन के कारण कई सारे रोग उत्पन्न हो जाते हैं और उन रोगों को ठीक करने के लिए बेसिकली जो डीएनए पुनर्योजन तकनीक है, इसके अलावा और ऐसी कई सारी विधियां हैं जिनके द्वारा गड़बड़ी युक्त जीनों या दोषी जीनों का प्रतिस्थापन जो है एक स्वस्थ जीन के द्वारा किया जा सकता है और उस स्वस्थ जीन के द्वारा इनका प्रतिस्थापन कर देंगे जिससे कि एक अच्छे जीन का वहां पे निर्माण हो जाएगा और इस प्रकार जो है रोगी ठीक हो जाएगा। तो इसे ही हम क्या कहते हैं, जीन उपचार या जीन थैरेपी कहते हैं। मतलब किसी भी प्रकार से जीनों के क्रम में बदलाव करके या विशिष्ट जीनों का समावेश करा करके, तो हानिकारक जीनों की जगह में विशिष्ट जीनों का समावेश करा करके उनका उपचार करना ही क्या है, जीन उपचार या जीन थैरेपी कहलाता है। देखिए जीन थैरेपी यानी कि जीन उपचार के दो प्रमुख विधियां हैं। इसमें जो पहली विधि है वो है रोगी थैरेपी। देखिए रोगी थैरेपी और दूसरा है भ्रूण उपचार। तो सबसे पहले तो समझते हैं कि रोगी थैरेपी क्या होती है। तो देखिए रोगी थैरेपी की यदि हम बात करते हैं तो इस विधि में कोई भी यदि रोगी है तो रोगी के शरीर से जो प्रभावित ऊतक होते हैं उनमें जैव तकनीकी के द्वारा स्वच्छ या स्वस्थ जीनों का प्रवेश करा दिया जाता है और इस प्रकार से रोगी को ठीक किया जाता है। तो इस विधि में क्या किया जाता है कि किसी भी रोगी के शरीर से क्या होता है कि जो प्रभावित ऊतक होते हैं, मतलब ऐसे ऊतक जिनके अंदर के जीन जो हैं प्रभावित हो चुके हैं, मतलब उनके जीनों का क्रम बिगड़ चुका है या जीन किसी प्रकार से क्षतिग्रस्त हो चुके हैं, तो जीन तकनीकी या जैव तकनीकी के माध्यम से, बायोटेक्नोलॉजी के माध्यम से इसकी जगह एक स्वस्थ प्रकार के जीनों का समावेश करा दिया जाता है और रोगी का उपचार कर लिया जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, रोगी थेरेपी कहते हैं। इसके बाद देखिए यदि भ्रूण उपचार की बात की जाए तो देखिए भ्रूण उपचार में क्या होता है, इस विधि में बेसिकली कोई भी यदि विकृत जीन है तो सबसे पहले तो विकृत जीन का पता लगाया जाता है और जब विकृत जीन का पता लग जाता है तो विकृत जीन का पता लग जाने के पश्चात जो जाइगोट होता है यानी जो युग्मनज होता है, युग्मनज बन जाने के पश्चात जो भ्रूण होता है उसकी अनुवांशिक संरचना को ही परिवर्तित कर दिया जाता है। मतलब यदि भ्रूण कोई भी बन रहा है तो उसमें यदि कोई विकृत जीन उपस्थित है तो उसका यदि पता लग गया तो पता लग जाने के पश्चात जैसे ही जाइगोट बनता है, जाइगोट बनने के पश्चात ही जो भ्रूण होता है उस पर अनुवांशिक संरचना जो होती है उसकी उसकी अनुवांशिक संरचना को ही परिवर्तित कर दिया जाता है। और उसके अनुवांशिक संरचना में परिवर्तन कैसे होगा, तो एक दूसरे प्रकार के जीनों का समावेश करा करके उस पर अनुवांशिक परिवर्तन किया जा सकता है। तो भ्रूण उपचार जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि भ्रूण में क्या करेंगे, नए प्रकार के जीनों का समावेश कराएँगे और उस नए प्रकार के जीनों के समावेश के कारण भ्रूण में अनुवांशिक संरचना में ही क्या हो जाएगा, परिवर्तन हो जाएगा। और इस प्रकार से जो भ्रूण उपचार विधि होती है इसमें जीव की जो वंशागति होती है तो वंशागति में भी परिवर्तन आ जाता है। ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है। तो भ्रूण उपचार विधि में आपको याद रखना है कि पूरी की पूरी भ्रूण की वंशागति में ही परिवर्तन आ जाता है। तो भ्रूण उपचार विधि में किसी भी भ्रूण पर नए प्रकार के जीनों का समावेश कराया जाता है और उसके अनुवांशिक संरचना में परिवर्तन लाया जाता है। इस प्रकार से भ्रूण को उपचार किया जा सकता है। मतलब भ्रूण में यदि विकृत जीन है तो उसको सही जीन के द्वारा प्रतिस्थापित किया जा सकता है। तो इस प्रकार से देखिए जीन थैरेपी क्या होती है और जीन थैरेपी की जो दो प्रमुख विधियाँ हैं ये अक्सर आपके एग्जाम में पूछी जाती है। तो आपके एग्जाम में पूछा जाता है जीन उपचार या जीन थैरेपी क्या होती है, जीन उपचार की दोनों विधियों को समझाइए। अब इसके बाद देखिए हम देखते हैं परजीनी जीवाणु क्या होते हैं, यानी यानी आपको यहाँ पे देखना है कि ट्रांसजेनिक बैक्टीरिया क्या होते हैं। तो परजीनी जीवाणु की जैसे ही बात आती है तो देखिए इसके पहले आप लोग इसके बाद देखेंगे कि जो जेनेटिक मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म होते हैं, मतलब जो अनुवांशिक रूप से रूपांतरित जीव होते हैं, उन्हीं को हम ट्रांसजेनिक जीव कहते हैं। तो जैसा कि यहाँ पे भी नाम से स्पष्ट है कि परजीनी जीवाणु मतलब ट्रांसजेनिक बैक्टीरिया।
तो देखिए, ऐसे बैक्टीरिया या जीवाणु जिनके डीएनए में परिचालन द्वारा एक अतिरिक्त जीन जो है व्यवस्थित होता है, जो कि अपना लक्षण व्यक्त करता है, इसे ही हम परजीनी जीवाणु कहते हैं। किसी भी बैक्टीरिया के अंदर डीएनए के परिचालन द्वारा क्या हो जाता है, कभी-कभी एक अतिरिक्त जीन जो है व्यवस्थित हो जाता है, जो कि अपना एक विशेष प्रकार से लक्षण जो है व्यक्त करता है, इसे ही हम क्या कहते हैं, परजीनी जीवाणु कहते हैं। मतलब जीन के अंदर आप ये कह सकते हैं कि कोई भी ये बैक्टीरिया है तो उस बैक्टीरिया में उसके अंदर जो डीएनए है उसकी संरचना में एक नए प्रकार के जीन जो है व्यवस्थित हो जाते हैं और वो जीन अपना एक विशेष प्रकार का लक्षण जो है व्यक्त करता है। ऐसे जीनों को ही हम क्या कहते हैं, परजीनी जीवाणु कहते हैं। तो किसी भी जीवाणु के अंदर यदि आप समझ सकते हैं कि एक दूसरे प्रकार के जीनों का समावेश हो जाता है तो उसे हम परजीनी जीवाणु कहते हैं। तो जीवाणुओं के अंदर यदि एक नए प्रकार के नए प्रकार के जीन व्यवस्थित हो जाते हैं, या आप ये कह सकते हैं कि एक अतिरिक्त प्रकार के जीन व्यवस्थित हो जाते हैं जो कि अपना एक अलग से लक्षण व्यक्त करते हैं, ऐसे जीनों को ही हम या ऐसे जीवाणुओं को ही हम परजीनी जीवाणु या ट्रांसजेनिक बैक्टीरिया कहते हैं। यदि आप इसका एग्जाम्पल समझें तो देखिए यहाँ पे जो इकोलाई होता है, तो ई कोलाई जो बैक्टीरिया होती है यह एक परजीनी जीवाणु है। अब देखिए इसमें क्या होता है, बेसिकली जो इकोलाई बैक्टीरिया होती है ये मधुमेह रोग जिसको कि डायबिटीज या शुगर भी कहते हैं, तो ये जो परजीनी जीवाणु होते हैं ये मधुमेह रोग के निदान के लिए इंसुलिन को उत्पन्न करता है। ये जो इकोलाई है तो यह बेसिकली ये बैक्टीरिया जो है एक परजीनी जीवाणु होता है और यह परजीनी जो जीवाणु होता है यह मधुमेह रोग के लिए उसके निदान के लिए इंसुलिन को उत्पन्न करता है। तो सभी को पता है कि इंसुलिन जो है अग्नाशय में रिलीज होता है, यानी पैंक्रियास से रिलीज होने वाला एक प्रकार का इंसुलिन हार्मोन्स होता है। अब इंसुलिन में गड़बड़ी के कारण ही क्या होता है, मधुमेह रोग उत्पन्न हो जाता है। तो इंसुलिन के उत्पादन करने का काम कौन करेगा, तो यही परजीनी जीवाणु इकोलाई बैक्टीरिया करेगा। तो जो इकोलाई बैक्टीरिया यह एक प्रकार का परजीनी जीवाणु होता है जो कि मधुमेह रोग के निदान के लिए इंसुलिन को उत्पन्न करता है। इंसुलिन की पर्याप्त मात्रा यदि रहेगी तो मधुमेह रोग के होने की संभावना नहीं रहेगी। तो इस प्रकार से यह जो परजीनी जीवाणु होता है यह मधुमेह रोग के निदान के लिए विशेष प्रकार के इंसुलिन हार्मोन्स को उत्पन्न करता है। और यदि इंसुलिन की बात करें, देखिए यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि यहाँ से दो से तीन क्वेश्चन आपके वस्तुनिष्ठ टाइप के क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। पहला क्या है कि इंसुलिन जो अणु होता है वो दो पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं का बना होता है। तो कभी-कभी तो यही आता है कि इंसुलिन जो है कितनी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं का बना होता है। तो देखिए इंसुलिन की जो पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं होती है कितनी होती है, दो। तो एक होती है पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला ए और दूसरी होती है पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला बी।
अब देखिए दोनों श्रृंखलाएं जो होती है ये आपस में किसके द्वारा जुड़ी होती हैं, तो आपस में इंसुलिन की जो दोनों श्रृंखलाएं होती है ये किसके द्वारा जुड़ी होती है, डाइसल्फाइड बंधों के द्वारा जुड़ी होती है। जैसे आप वहां पे देखे होंगे जब आप एंटीबॉडी की संरचना देखते हैं वहां पे भी एंटीबॉडी अणु जो है 16 डाइसल्फाइड बंधों के द्वारा जुड़े होते हैं। तो यदि हम बात करते हैं इंसुलिन की, तो इंसुलिन की आपस में दोनों श्रृंखलाएं जो है यह डाइसल्फाइड बंधों के द्वारा जुड़ी होती है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। तो परजीनी जीवाणु किसे होते हैं, एग्जाम्पल भी यदि आपको आता है तो आप इसको तरीके से बता सकते हैं। इसके बाद देखिए कभी-कभी छोटा क्वेश्चन है क्राई प्रोटीन। क्राई प्रोटीन की यदि हम बात करते हैं तो देखिए जीवों में जो विष होते हैं तो जीवों में विष जिस जीन द्वारा कूटबद्ध होते हैं उसे ही हम क्राई प्रोटीन कहते हैं। तो कई सारे पॉइजन विष या जहर जो होते हैं वो जीवों में क्या होते हैं, जिस जीन के द्वारा कूटबद्ध होते हैं उसे ही हम क्राई प्रोटीन्स कहते हैं। तो जीवों में पॉइजन जिस जीन द्वारा कूटबद्ध होते हैं या जीवों में विष जो है जिस जीन के द्वारा कूटबद्ध होते हैं उसे ही हम क्राई प्रोटीन्स कहते हैं। क्राई प्रोटीन की यदि हम बात करते हैं तो cry protein basically crystalline protein होते हैं, या आप कह सकते हैं कि क्रिस्टलीय प्रोटीन होते हैं। देखिए बैसिलस थुरिंजिएंसिस इसके पहले भी आप लोग देखे होंगे। तो बैसिलस थुरिंजिएंसिस जो होता है यह बेसिकली एक जीवाणु होता है जो कि कुछ विशेष प्रकार की प्रजातियां क्राई प्रोटीन्स का निर्माण करती है। तो इसी बैसिलस थुरिंजिएंसिस की जो जीवाणु होता है तो बैसिलस थुरिंजिएंसिस जीवाणु की ही कुछ प्रजातियां जो होती है वही क्राई प्रोटीन्स का निर्माण करती है। तो यदि आपसे पूछे कि क्राई प्रोटीन्स का निर्माण कहां से होता है तो बैसिलस थुरिंजिएंसिस नामक जीवाणुओं से ही होता है। इसके बाद देखिए यदि क्राई प्रोटीन की बात करते हैं तो यह प्रोटीन बेसिकली फसल, इसके अलावा पादपों को कीट पीड़कों के प्रति प्रतिरोधी बनाता है। कई प्रकार के जो कीट पीड़क होते हैं या पीड़कनाशी होते हैं जो कि पौधों को या फसलों को नष्ट करते हैं, उनसे बचाव के लिए पौधों के अंदर यह प्रतिरोधकता उत्पन्न करता है, यानी पौधों को प्रतिरोधी बनाता है। तो इस प्रकार से आपको याद रखना है कि क्राई प्रोटीन, परजीनी जीवाणु और जीन थैरेपी यानी कि जीन उपचार क्या होते हैं। तीनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में कोई ना कोई क्वेश्चन डेफिनेट रूप से आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा, साथ ही साथ अपने दोस्तों के बीच ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल पे यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।